Hello everyone, welcome to my channel. तो आज के tarot reading का टॉपिक है your soulmate, their mind versus heart. तो उनके माइंड में आपके लिए क्या-क्या चीज़ें चलती हैं और हार्ट में कैसी जो है feelings रहती हैं। तो आप जो है इस वीडियो को अपने एक्स, क्रश या फिर जो है लवर या फिर फ्यूचर spouse के लिए भी देख सकते हैं। सभी चीज़ों के लिए ये एप्लीकेबल रहेगा। तो यहाँ पर मैंने दो पाइल रख रखे हैं, pile number one, pile number two. Pile number one को आप इस इमेज से चूज कर सकते हो या फिर अपने जोडियक साइन से चूज कर सकते हो। उसी तरीके से पाइल नंबर टू है, आप इस इमेज से चूज कर सकते हैं या फिर अपने जोडियक साइन से चूज कर सकते हैं। पाइल नंबर वन, अगर आपने इस इमेज को चूज किया या फिर आपका जोडियक साइन इसमें से आता है, तो चलिए देखते हैं कि किस तरीके की उनके माइंड में आपके लिए चीजें चलती हैं और वर्सेस हार्ट। आ रहा है five of wands, Aries या sagittarius की एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है two of wands, fire sign बहुत ज्यादा है। नेक्स्ट आ रहा है थ्री ऑफ पेंटिकल्स, ओके, और नेक्स्ट आ रहा है king of pentacles, Taurus energy है। और नेक्स्ट है card the sun, Leo energy है। पॉजिटिव कार्ड्स आए हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं nine of coins, Taurus Virgo Capricorn की एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है लवर्स, Gemini एनर्जी है। थ्री ऑफ कप्स, सेलिब्रेशन का कार्ड आया है। नेक्स्ट आ रहा है क्वीन ऑफ कप्स और नेक्स्ट आ रहा है क्वीन ऑफ वॉन्ड्स। उम्मीद है आपको सभी कार्ड अच्छे से दिख रहे होंगे। तो पहले उनके माइंड के बारे में बात करते हैं कि वो अपनी लॉजिकल साइड से जो है वो किस तरीके से देखते हैं आपको या अपनी लाइफ में किस तरीके से आपको अप्रोच करना चाहते हैं। तो पहला कार्ड आया फाइव ऑफ वॉन्ड्स है। ये आपके एक्स हो सकते हैं या फिर आपके लवर हो सकते हैं या आपके क्रश भी हो सकते हैं, जिसके लिए भी आप देखना चाहते हो उस चीज़ से एप्लीकेबल रहेगा। वैसे ज़्यादातर लोगों के लिए मुझे ये आपके एक्स लग रहे हैं क्योंकि उनके दिमाग में ये चलता है फाइव ऑफ वॉन्ड्स वाली एनर्जी है। कोई कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट हुआ होगा, कोई जेलसी के कारण कोई प्रॉब्लम क्रिएट हुई होगी, या फिर जो है अदर इन्फ्लुएंसेस, मतलब बाहर के जो लोग हैं उनका इन्फ्लुएंस की वजह से जो है आप लोग सेपरेट हुए होंगे, या फिर अगर सेपरेट नहीं भी हुए हैं प्रॉपरली तो थोड़ी अनबन चल रही होगी, ऐसी वाली एनर्जी है ज़्यादातर लोगों के लिए। या फिर अगर आपका ऐसा कुछ भी नहीं है, रोमांटिक जो है प्रॉब्लम्स नहीं है कोई भी, तब भी जो है आपको एक कंपटीशन की तरीके से देखा जाता है रोमांटिक रेल्म में। मतलब कि बहुत सारे लोग जो है वो आपके लिए रोमांटिकली इन्वॉल्व होने के लिए बहुत ज़्यादा मतलब कह सकते हैं कि डेस्परेट हैं कि आपको जो है आपसे रिलेशनशिप रखना चाहते हैं, तो उनको जो है कंपटीशन फेस करना पड़ता होगा, ऐसी वाली एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है टू ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी। उनके दिमाग में ये चीज़ चलती रहती है, जैसे कि यहाँ पे दिख रहा है रिप्रेजेंटेशन भी है कि हाथ में वर्ल्ड है, दुनिया हाथ में है, आप उनके पास हो, आपके पास जो जितना भी सब कुछ है, चाहे फाइनेंशियल वेल्थ हो, चाहे इमोशंस हो, चाहे इंटेलेक्चुअल एबिलिटी हो, लेकिन उसके बावजूद वो सोच रहे हैं, क्रॉस रोड्स पे हैं, ये इस रास्ते जाऊँ या इस रास्ते जाऊँ, वो वाली एनर्जी है। तो सोच विचार आपको लेकर बहुत ज़्यादा कर रहे हैं। उनके इमोशंस तो क्लियर हैं, इमोशंस मैं बताती हूँ आपको, लेकिन माइंड में ये चलता रहता है कि अप्रोच करूँ ना करूँ, आगे बढ़ाऊँ इस रिलेशनशिप को या इस सिचुएशनशिप को या इस फ्रेंडशिप को या नहीं, ऐसी वाली एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है थ्री ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है। हो सकता है आपके ये जो पर्सन हो वो आपको वर्किंग प्लेस पे मिले हो, अगर आप वर्किंग प्लेस पे हो, अगर आप वर्किंग प्लेस पे नहीं हो, स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी में हो, तब भी जो है वहाँ पे ये पर्सन मिलते हो, या फिर आप कहीं डेली जाते हो, मतलब रूटीन में जाते हो, जैसे जिम हो सकता है, कोचिंग इंस्टीट्यूट हो सकता है, कहीं पढ़ाने जाते हो या कोई वॉलंटरिंग काम करते हो एज ए वॉलंटरी पर्सन या एनजीओ में काम करते हो या किसी भी तरीके का काम करते हो, तो वहाँ पर जो है ये पर्सन आपकी जान पहचान में होंगे। आप इनसे बातचीत करते हो और वो भी जो है आपसे बातचीत करते हैं, आप दोनों को ही अच्छा लगता है। एक फ्रेंडशिप वाली लेवल है कि एक बहुत गहरी फ्रेंडशिप तो नहीं, एक सरफेशियल फ्रेंडशिप है यहाँ पर। तो आपके साथ जो है वो काम करना चाहते हैं, आपके साथ प्रोजेक्ट्स में आगे बढ़ना चाहते हैं, काम करना चाहते हैं और आपसे जो है आ, काफ़ी हद तक कुछ सब कुछ सीखना चाहते हैं आपके बारे में और आपके बारे में जानना चाहते हैं, आपकी निजी ज़िंदगी के बारे में भी जानना चाहते हैं। नेक्स्ट आ रहा है किंग ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी। किंग ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी Taurus एनर्जी को दिखाते हैं। ये पर्सन आपको स्टेबिलिटी देना चाहते हैं, अपने लाइफ को भी स्टेबल रखना चाहते हैं। तो ऐसी एनर्जी आ रही है कि धन की तरफ या एक career की तरफ ज़्यादा पर्सपेक्टिव इनका माइंडसेट इस समय ज़्यादा है कि धन आ जाए या घर हो जाए या जो भी उनका ड्रीम्स हो कि भाई ये ये चीज़ें होनी चाहिए मेरी लाइफ में, तब जो है मैं शादी करूँगा या फिर जो है करूँगी या रिलेशनशिप के बारे में सोचूँगा या सोचूँगी, ऐसी वाली एनर्जी आ रही है। यहाँ पर मैं ये भी कहना चाहती हूँ कि ये बहुत प्रैक्टिकल पर्सन है, ग्राउंडेड पर्सन है। Taurus एनर्जी जो है एक प्रैक्टिकल स्टेबिलिटी को दिखाती है। ऐसे नहीं है कि हवा में आ, कोई बातें करी और हो जाएगा बस। उसके लिए प्रैक्टिकल स्टेप्स लेना, छोटे-छोटे स्टेप्स लेना और उसको आगे बढ़ाते जाना, ऐसी वाली एनर्जी है और उस चीज़ को एक्सेप्ट करते हैं कि ये होना चाहिए। तो माइंड में जो है ये चीज़ चलती है, उनको मालूम है कि आपकी तरफ वो अट्रैक्टेड हैं, आपसे जो है वो प्यार करते हैं, या अगर आपके एक्स हैं तो भी जो है वो आपको स्टेबिलिटी देना चाहते हैं, अपने आप को लाइफ में स्टेबल रखना चाहते हैं। इस वजह से जो है वो अपने ऊपर काम कर रहे हैं। नेक्स्ट आ रहा है सन का कार्ड है। तो सन जो है एक ये पर्सन जो है फेमस होना चाहते हैं, या फिर जो है उनके मन में ये है कि मैं कोई ऐसा काम करूँ, या मतलब अगर गर्ल है या बॉय है जो भी हो, तो वो ऐसा कुछ काम करना चाहते हैं जिससे उनको रिकॉग्नाइजेशन मिले, फेमस हो, चाहे वो छोटे लेवल पे हो चाहे वो बड़े लेवल पे हो, लेकिन उनका जो पर्सपेक्टिव है वो इस तरीके का होगा कि मेरे पास वेल्थ भी हो और मैं फेमस भी हूँ। जो भी उनकी कला हो या टैलेंट हो या कोई ह्यूमैनिटेरियन वर्क करते हो या उनकी अपनी फील्ड है, फॉर एग्जांपल अगर आ, वो सर्जन है, ठीक है, आई सर्जन है या कुछ भी है, तो उसमें जो है उनका नाम हो, ऐसी वाली एनर्जी है। और इनोसेंस कैरी करते हैं, ऐसा नहीं है कि इनोसेंस कैरी नहीं करते, तो उनका माइंड जो है वो बहुत ज़्यादा इस समय प्रेजेंट सिचुएशन में career की तरफ ज़्यादा फोकस्ड है।
अब देखते हैं उनके हार्ट की feelings. पहला आ रहा है कार्ड नाइन ऑफ कॉइन्स है। तो नाइन ऑफ कॉइन्स जो है वो आपको, आपकी तरफ थोड़ा इंटिमिडेटिंग फील करते होंगे आपकी तरफ से। ऐसा नहीं है कि आप उन्हें डरा देते हो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन वो हमेशा ऐसा सोचते हैं कि आप बहुत ज़्यादा इंडिपेंडेंट हो, सेल्फ सफिशिएंट हो, वाइज पर्सन हो, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, तो उस तरीके की एनर्जी है। आप इतने ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखते हो फिजिकली भी, स्पिरिचुअली भी, इमोशनली भी, कि कोई भी जो है आपको एक्सेप्ट कर लेगा, ऐसी वाली एनर्जी आ रही है। तो वो थोड़ा सा अपने आप को, जैसे मैंने कहा था ना, कंपटीशन है। अगर आप सिंगल हो और आपकी तरफ कोई क्रश रखता है या थोड़ा सा, आ, थोड़ा सा झुकाव महसूस करता है, तो वो ये सोचता है कि आप उन्हें क्यों एक्सेप्ट करोगे, ऐसी वाली एनर्जी है। और अगर आपकी ये एक्स है तब भी वो जो है इंटिमिडेटिंग फील करते हैं कि आपको किसी की जरूरत नहीं है, आपकी एनर्जी इस तरीके की, आप खुश हो, उनके बिना भी खुश हो, ऐसी वाली एनर्जी जो है वो देखते हैं। तो उनके मन में ये चीज़ आती है, माइंड में ये चीज़ आती है। नेक्स्ट आ रहा है लवर्स का कार्ड आया, तो उनके जो feelings है वो ये है कि आपसे वो बहुत प्यार करते हैं, sensual अट्रैक्शन भी है यहाँ पे, क्योंकि जिस तरीके से रिप्रेजेंटेशन है कि सेंशुअली जो है वो आपको अपना बनाना चाहते हैं, तो थो-, थोड़ी सी फिजिकल या सेक्सुअल एनर्जी भी है, ऐसी एनर्जी है यहाँ पर। Gemini एनर्जी है, वो आपसे कम्युनिकेट करना चाहते हैं, अपनी सेक्सुअल desires को आपकी तरफ कम्युनिकेट करना चाहते हैं, ये उनकी feelings है। नेक्स्ट आ रहा है थ्री ऑफ कप्स की एनर्जी है। थ्री ऑफ कप्स जो है दो चीज़ों को दिखाता है, या तो ये आपके म्यूचुअल फ्रेंड है या फिर जो है म्यूचुअल फ्रेंड्स के फ्रेंड हो सकते हैं, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल आपका कोई बेस्ट फ्रेंड है, ठीक है, या बेस्ट फ्रेंड लड़की है तो उसकी जो है ब्रदर हो सकता है या उसका कजन हो सकता है, ऐसी वाली एनर्जी है, ठीक है। या फिर जो है ये थर्ड पार्टी सिचुएशन है। अगर मैं सिर्फ उनके लिए कह रही हूँ जिनको पता होगा कि थर्ड पार्टी सिचुएशन है, सबके लिए ये एप्लीकेबल नहीं होगा। अगर आपके एक्स भी हैं तो अगर वो मैरिड हैं किसी और से या फिर किसी के और के साथ रिलेशनशिप में है, लेकिन वो आपके पास आना चाहते हैं, क्योंकि थ्री ऑफ कप्स जो है थर्ड पार्टी सिचुएशन को भी दिखाता है, सेलिब्रेशन को भी दिखाता है। तो आपको मालूम है उनके माइंड में आ, मतलब ये सिचुएशन आपसे रेजोनेट करती है या नहीं करती, उनको मालूम है कि आपकी तरफ जो है वो झुकाव महसूस करते हैं, सेक्सुअल यूनियन चाहते हैं कहीं ना कहीं, और एक इमोशनल फ्रीडम भी आपकी तरफ चाहते हैं, तो ऐसी एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है क्वीन ऑफ कप्स की एनर्जी है। तो क्वीन ऑफ कप्स की एनर्जी जो है वो इस चीज़ को दिखाती है साफ साफ कि आपकी केयरिंग, लविंग, जेंटल साइड को वो बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करते हैं, प्यार करते हैं। इस वजह से भी वो आपकी तरफ हर तरीके से झुकाव महसूस करते होंगे। शायद उन्हें शुरुआत में लगा हो, मैं एक्स के लिए कह रही हूँ, कि आपकी तरफ सिर्फ वो इन्फैचुएटेड है या अट्रैक्टेड है या फिर सिर्फ लस्ट है, लेकिन ऐसा था नहीं, वो जो है आपसे एक्चुअली में love करने लग गए थे। नेक्स्ट आ रहा है क्वीन ऑफ वॉन्ड्स है, तो आपकी दोनों ही साइड्स वो उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद है। एक सेक्सी, अट्रैक्टिव और कॉन्फिडेंट साइड है और एक लविंग जेंटल वाली साइड है, तो दोनों ही साइड्स को वो बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, आपको जो है अपनी लाइफ में लेकर आना चाहते हैं।
और आपके साथ जो है अपनी लाइफ को आगे परस्यू करना चाहते हैं। तो ऐसी वाली एनर्जी। चलिए देखते हैं लव कार्ड्स क्या कहते हैं। तो पहला कार्ड ये आ रहा है और नेक्स्ट कार्ड ये आ रहा है। तो यहाँ पर जो है पैशनेट हार्ट है, जैसे मैंने कहा था कि पैशन है बहुत ज़्यादा, सेक्सुअल यूनियन या सेक्सुअल एनर्जीज चाहते हैं वो आपसे, और एक इंटीमेट इमोशनल अंडरस्टैंडिंग भी चाहते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे आ रहा है एक ट्री आ रहा है, तो ट्री जो है फल भी देता है, फूल भी देता है, दोनों ही तरीके की एनर्जीज है। तो आप एक फर्टाइल इंसान हो, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, तो बेबीज मेकिंग करना या फिर जो अपनी लाइफ को एनरिचमेंट करना वेल्थ से, हेल्थ से, प्रोस्पेरिटी से, खुशियों से, तो वो वाली एनर्जी है। और मिरेकल्स जो है वो आप अपनी लाइफ में लेकर आ पाते हो, तो इस चीज़ को वो अपनी ज़िंदगी में मैनिफेस्ट करना चाहते हैं। तो चलिए देखते हैं लव कार्ड्स क्या कहते हैं। तो पहला आ रहा है romance, क्यूपिड्स एरो स्ट्राइक। तो romance है आप दोनों के बीच में, और अगर ये पर्सन आपके एक्स हैं तब भी जो है वो रोमांटिक मोमेंट्स या लवी डवी मोमेंट्स को हमेशा याद करना पसंद करते हैं। नेक्स्ट आ रहा है manifesting miracles, your dream is soon to become reality, trust your heart and continue to follow its guidance. तो आप मिरेकल्स को चेस कर रहे हो, अपनी रियलिटी को बना रहे हो, और उसमें जो है अपनी जो जो सोचा है आपने उसको जो है रियलिटी में कन्वर्ट करते जा रहे हो। तो चलिए देखते हैं लव मैसेजेस आपके पर्सन की तरफ से, आपके SOULMATE की तरफ से आपके लिए। पहला आ रहा है फाइनेंसेस एंड career. देखो मैंने पहले ही कहा था कि ये पर्सन जो है career पे या फाइनेंसेस पे, पैसे पे बहुत ज़्यादा कहीं ना कहीं डिपेंड करना चाह रहे हैं। नेक्स्ट आ रहा है लेट गो कंट्रोल इश्यूज। तो ये आपके एक्स हो सकते हैं कि वो लेट गो या कंट्रोल इश्यूज को हटाना चाहते हैं। नेक्स्ट आ रहा है happiness is anyone and anything at all that loved by you. तो उन्हें ऐसा लगता है कि जो भी चीज़ आप पसंद करते हो या प्यार करते हो वो जो है हैप्पीनेस लेकर आती है। नेक्स्ट आ रहा है लाइक अट्रैक्ट्स लाइक। नेक्स्ट आ रहा है मेक अ सेल्फिश डिसीजन। तो अपने लिए वो सेल्फिश डिसीजन, उनका माइंड ये कहता है कि भाई मैं career पे ही फोकस रहना चाहता हूँ, अपनी feelings को वो दबाना चाहते हैं, लेकिन ऐसा हो नहीं पा रहा है। नेक्स्ट आ रहा है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी फेथफुल। तो वो बहुत ही ज़्यादा जो है फेथफुल है आपके लिए। चूज love, तो love को चूज करने की ज़रूरत है। You are my heart beat, तो वो आप जो है उनकी दिल की धड़कन हो। जैसे वो गाना नहीं था, आ, क्या गाना था, आ, तुम दिल की धड़कन हो, ऐसा था ना गाना, वो देख लेना, ठीक है। नेक्स्ट आ रहा है music is love in search of a word. तो ये पर्सन जो है, जैसे मेरे भी दिमाग में एकदम से जो है म्यूजिक आया, तो हो सकता है बहुत सारे गाने वो देखते हो और आपको सोचते हो। नेक्स्ट आ रहा है your love gives me a million reasons to smile every day. तो आपको सोचकर खुश होते रहते हैं और बहुत ज्यादा प्यारी सी स्माइल उनके मुंह पे आ जाती होगी। नेक्स्ट आ रहा है I will find my way back to you I promise. तो आपके एक्स जो है वो आपके जिंदगी में वापस आना चाहते हैं।
कॉल मी माय love, तो वो आपसे बातचीत करना चाहते हैं। नेक्स्ट आ रहा है if you take care of yourself you can give more to everything else, तो वो जो है अप, आपको कह रहे हैं कि आप अपनी जो है सेल्फ केयर करो। नेक्स्ट आ रहा है were friends but I wish we were more, तो वो जो है चाहते थे कि आप दोनों फ्रेंडशिप तो है ही आप लोगों के बीच में, लेकिन उनसे भी जो है चीजें और ज्यादा बढ़ जाएं, तो ऐसी एनर्जी आ रही है। तो चलिए देखते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स। तो यहाँ पर एक क्रेन आया है, pisces एनर्जी आई है, इनका सन मून और राइजिंग जो है pisces एनर्जी हो सकता है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे कटर आया है, एंकर आया है, डायमंड आया है, गिफ्ट सरप्राइजेस आए हैं और एक और कटर आया है। तो यहाँ पर जो है हो सकता है ये आपके एक्स हैं, तो अगर आप उनके साथ रीयूनियन में नहीं आना चाहते हो तो उनको कट ऑफ करो, और अगर रीयूनियन में आना चाहते हो तो प्रॉपर चांसेस हैं। दूसरी चीज़ ये है कि ये पर्सन जो है आपको अपने ड्रीम्स में देखते हैं, उनको आपके सपनों में मतलब अपने सपनों में आपको देखते हैं। नेक्स्ट आ रहा है एंकर आया तो स्टेबिलिटी को कहीं ना कहीं लेकर आना चाहते हैं, अपनी लाइफ को आगे अच्छा बनाना चाहते हैं। नेक्स्ट आ रहा है डायमंड आया है तो डायमंड जो है आपकी शाइन जो है उसको ग्लोरीफाई करना चाहते हैं, आपकी यूनिकनेस को एम्ब्रेस करना चाहते हैं और आपको डायमंड देना चाहते हैं अगर वो अफोर्ड करते हैं। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे गिफ्ट्स एंड सरप्राइजेस है, तो हो सकता है वो आपको डायमंड गिफ्ट करें। चलिए देखते हैं उनकी तरफ से कुछ लिरिक्स, सॉन्ग जिस तरीके के वो आपके लिए एक्सप्रेस करना चाहते हैं अपने love को। तो पहला आ रहा है अगर तुम साथ हो तमाशा मूवी का। नेक्स्ट आ रहा है चाहूं मैं या नहीं आशिकी टू का, तो देख लेना बहुत प्यारा गाना है। नेक्स्ट आ रहा है अगर तुम मिल जाओ जहर मूवी का, सब sensual गाने आए हैं। नेक्स्ट आ रहा है आज से तेरी पैडमैन मूवी का, तो इस तरीके के गाने हैं। एक और मैं निकाल लेती हूँ, I knew I loved you Savage Garden का। तो इस तरीके के गाने जो है वो आपको डेडिकेट करना चाहते हैं। तो चलिए देखते हैं रैंडम मैसेज। आपका कोई क्वेश्चन है इस reading से रिलेटेड या कोई रैंडम क्वेश्चन हो जिसका आप आंसर देखना चाहते हो, उसके लिए मैं आंसर्स निकाल रही हूँ। उम्मीद है आपने अपना क्वेश्चन सोच लिया होगा। चलिए देखते हैं आंसर्स क्या कह रहे हैं। तो पहला आ रहा है situation will improve, way off in the future, future में कोई काम बन रहा है आपका या जो आप चाहते हो वो फ्यूचर में हो रहा है। नेक्स्ट आ रहा है गो सी एन एक्सपर्ट, तो एक्सपर्ट की मदद लो या कोई जो है रुकावट आ रही है तो भी जो है एक्सपर्ट की मदद लो। और नेक्स्ट आ रहा है रिजॉल्व कंफ्यूजन, तो कोई कंफ्यूजन हो रही है तो उसे रिजॉल्व करने की कोशिश करो, किसी बड़े से जो है एक्सपर्ट से मदद लेने की कोशिश करो। तो पाइल नंबर वन ये थी आपकी reading, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you. Number two, अगर आपने इस इमेज को चूज किया या फिर आपका जोडियक साइन इसमें से आता है तो चलिए देखते हैं आपके SOULMATE जो है उनके हार्ट में और उनके माइंड में आपके लिए क्या-क्या चलता है। आ रहा है three of cups, Cancer, Pisces, Scorpio की एनर्जी है।
नेक्स्ट आ रहा है नाइट ऑफ कप्स। शुरुआत बहुत अच्छी हुई है, बहुत पॉजिटिव हुई है, रोमांटिक लवर होंगे ये आपके। नेक्स्ट आ रहा है चेरियट, cancer एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है टेन ऑफ कप्स। भाई अपने आप को शाबाशी दो कि आपके लिए वो इतना सोचते हैं। और नेक्स्ट आ रहा है three of wands, okay, Aries की और sagittarius की एनर्जी। नेक्स्ट देख लेते हैं cards, judgement, Scorpio energy, intense Scorpio energy है। नेक्स्ट आ रहा है हर्मिट, virgo एनर्जी है, फूल, aquarius एनर्जी है, जस्टिस, Libra एनर्जी है और नेक्स्ट आ रहा है एट ऑफ कॉइन्स। ओके, तो यहाँ पे मैं कहना चाहती हूँ उनके माइंड में जो है ये चीज़ चलती होगी, अगर आप ऑलरेडी रिलेशनशिप में हो ये उनके ऊपर भी एप्लीकेबल है, आपके एक्स हैं उनके ऊपर एप्लीकेबल भी है, क्रश हैं उनके ऊपर भी एप्लीकेबल है, तो हर तरीके से या आपके फ्यूचर spouse या लवर हो उनके ऊपर भी एप्लीकेबल है। इस इंसान के मन में, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, इन इंसान के मन में आपके साथ जो है लाइफ के एक्सपीरियंस को एक्सपीरियंस करना या जो कह सकते हैं ना कि अच्छे बुरे हर तरीके के पहलू को समझना, आपके साथ जीना लाइफ को, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उन्हें ऐसा लगता है कि आप उनकी लाइफ हो। बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव एनर्जीज है, बहुत ही ज़्यादा रोमांटिसिज्म है। ये इंसान आपके फ्रेंड हो सकते हैं, आपके बेस्ट फ्रेंड हो सकते हैं, आपके म्यूचुअल फ्रेंड हो सकते हैं या फिर कोलीग हो सकते हैं। इस तरीके की एनर्जी आ रही है, बॉस भी हो सकते हैं। तो ये पर्सन जो है वो आपको सोचकर खुशी महसूस करते हैं, आपकी प्रेजेंस में बहुत ज़्यादा खुशी महसूस करते हैं कि उनके मन में ऐसी चीज़ें आती हैं कि आपके लिए जो है वो कुछ भी कर जाने को जो है वो तैयार हैं, ऐसी वाली एनर्जी। और कुछ भी मतलब कोई नेगेटिव सेंस में नहीं, पॉजिटिव सेंस में कि आपको वो फुलफिल करना चाहते हैं इमोशनली, फिजिकली, स्पिरिचुअली, फाइनेंशियली। तो वो जो है आपको गिफ्ट्स देना पसंद करते होंगे या जो आपकी चीज़ें जो है वो आपको पसंद है। जैसे फॉर एग्जांपल आपको जो है डिफरेंट शेड्स ऑफ लिपस्टिक पसंद है, सिर्फ एग्जांपल दे रही हूँ, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता। तो वो जो है उसमें भी बड़े ज़्यादा फोकस माइंड से कि आपको ये वाली पसंद है और ये वाली नहीं पसंद है तो ये वाला प्रोडक्ट लेके आऊँगा या ये वाली जो है क्वालिटी की लेके आऊँगा, तो ऐसी वाली एनर्जी है। तो आप पे बहुत ज़्यादा वो ध्यान रखते हैं। नेक्स्ट आ रहा है नाइट ऑफ कप्स की एनर्जी है। तो नाइट ऑफ कप्स की एनर्जी जो है ये love ऑफर करना चाहते हैं। मुझे ज़्यादातर लोगों के लिए ऐसी एनर्जी लग रही है कि ये आपके क्रश हो सकते हैं, सीक्रेट एडमायरर हो सकते हैं अगर आप सिंगल हो, अगर आप किसी से बातचीत कर रहे हो, या फिर अगर आप रिलेशनशिप में हो तो, तो आपको पता ही होगा। तो ये ज़्यादातर लोगों के लिए जो है आपकी क्रश वाली फीलिंग है कि आप उनसे शायद थोड़ी बहुत ही बात करते होगे, लेकिन कहीं ना कहीं वो रोमांटिकली आप में इन्वॉल्व होना चाहते हैं, तो वो ऐसा सोचते हैं। नेक्स्ट आ रहा है नाइट ऑफ कप्स की एनर्जी, ये आपको ऑफर देना चाहते हैं आपकी लाइफ में मतलब आपको प्रपोज करना चाहते हैं, आपकी लाइफ में एक सिग्निफिकेंट रोल को प्ले करना चाहते हैं, ऐसी वाली एनर्जी है। अपने इमोशंस को आपके सामने रिवील करना चाहते हैं, आपके साथ जो है लवी डवी मूवमेंट्स करना चाहते हैं और बहुत ही जेंटल एनर्जी है, आपको रिस्पेक्ट करते होंगे, चाहे वो मेल हो चाहे वो फीमेल हो। नेक्स्ट आ रहा है चेरियट की एनर्जी है, तो आपकी तरफ भाग कर आना चाहते हैं, जैसे सक्सेस होती है ना, ट्रायम्फ होती है, जैसे फॉर एग्जाम्पल रेसिंग है, रेसिंग कोर्ट है जहाँ पे जो है पोलो होगी या फिर जो है जहाँ पे घोड़े भागते हैं, ठीक है, और वहाँ पर जो है जो भी नंबर्स लगा रखे तो जो घोड़ा है उसको जो है वो ये चीज़ है कि वही मैं वहाँ पे विन करूँ। सिर्फ एग्जाम्पल दे रही हूँ मैं, किसी इंसान को घोड़ा नहीं कह रही हूँ। तो वो जो एक जो विनिंग पोस्ट होती है ना, या कह लो कि वो एक जो लास्ट में एक कैसे बोलूँ रिबन होता है, तो विनिंग रिबन कह लो, तो वहाँ तक पहुँचने के लिए ना जल्दबाजी एक रहती है, लेकिन एक स्ट्रैटेजी भी रहती है। तो वो वाली एनर्जी है कि आपको एक ट्रॉफी की तरीके से वो देखते हैं कि आपको अगर पा लिया तो मैंने लाइफ में सब कुछ पा लिया, उनको ऐसा लगता है। आपको नहीं ऐसा लगेगा कि अरे मेरे में ऐसा क्या है, क्योंकि हम सभी जो है कहीं ना कहीं अपने आप को क्रिटिसाइज करते हैं, लेकिन सामने वाला जो है वो आपकी कीमत जानता है। तो इस तरीके की एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पर टेन ऑफ कप्स की एनर्जी है। ये पर्सन बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड है आपके साथ फैमिली बनाने में, बेबीज को करने में, एक कंट्री साइड कोई घर हो या बीच साइड कोई घर हो, इस तरीके की चीज़ हो। जैसे कि इंसान एज्यूम करता है कि मेरे दो बच्चे हों या एक बच्चा हो, ठीक है, और हस्बैंड वाइफ हो, और जो है मैं इस बीच एरिया पे या कंट्री साइड या माउंटेनियस साइड ऐसी जगह पे रहूँ जहाँ पे नेचर हो और वहाँ पे मेरे पास जो है पेट्स हों, एक गाड़ी हो, इस तरीके की चीज़ है जो एक पीसफुल फैमिली लाइफ को जो दिखाया जाता है ना, एक दिमाग में चलता है कि भाई हाँ मेरे घर में ये ये चीज़ें हैं, तो वो वाली एनर्जी ये चाहते हैं। और आपके लिए बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टिव होंगे। ये मुझे ज़्यादातर दो ही चीज़ें मैंने पहले भी कहा, फिर से रिपीट कर रही हूँ, या या तो आपके ये क्रश हैं या फिर ये म्यूचुअल फ्रेंड है आपके, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा, क्योंकि मुझे बार बार ये एनर्जी बार बार बोलने पे मजबूर कर रही है कि आप उन पे ध्यान दो, आप उन पे ध्यान दो कि मतलब उनको एक्सेप्ट करो। शायद उन्होंने अभी तक एक्सप्रेस नहीं किया है अपने love को, या फिर वो करना चाह रहे हैं, धीरे धीरे करते भी हैं, लेकिन आप उन्हें इग्नोर कर देते हो। तो वो चाहते हैं अंदर से कि आप जो है उनकी तरफ अप्रोच करो या उनकी तरफ ध्यान दो। नेक्स्ट आ रहा है थ्री ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। तो थ्री ऑफ वॉन्ड्स जो है ये पर्सन फ्यूचर सोच रहा है आपके साथ। कोई प्लेयर एनर्जी नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं है, किसी तरीके का कोई कॉम्पिटिशन नहीं है। हर तरीके से वो आपके साथ फ्यूचर देखना चाहते हैं। और वो हो सकता है कि ऐसे सोच रहे हो कि जैसे मान लो आप एक फॉर एग्जांपल यहाँ पे जिस कंट्री में इस समय रह रहे हो, ज़्यादातर लोग इंडिया में रह रहे हैं तो इस समय अगर देख रहे हैं वो, ठीक है, तो वो जो है बाहर जाना चाहता है, माइग्रेट करना चाहता है, वो किसी भी कंट्री में हो सकता है। तो वो सोच रहे हैं कि ये वाला बिजनेस वहाँ पे चल पाएगा, या मैं ये करना चाहता हूँ, या मैं जाऊँगा जॉब के थ्रू, लेकिन वहाँ पे जो है अपना बिजनेस सेटअप करूँगा और फिर जो है मैं अपनी फैमिली लाइफ बनाऊँगा और मैं वहाँ पे रहना चाहता हूँ, फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, वो वाली एनर्जी है। तो यहाँ पर जो है मुझे दो कंट्रीज के नाम आए हैं, न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया। हो सकता है आप जाना चाहते हो, हो सकता है नहीं भी जाना चाहते हो, ज़रूरी नहीं है, क्योंकि जनरल reading है, सब कंट्रीज के नाम तो लेने से रही मैं। लेकिन वहाँ तक जाना या उस एनवायरनमेंट में, उस नेचर में या उस नेचुरल ब्यूटी में अपना घर बनाना, वो वाली एनर्जी है यहाँ पर। नेक्स्ट आ रहा है उनकी feelings जो है वो आपके लिए किस तरीके की। पहले तो मैंने आपको माइंड बता दिया कि उनके मन में romanticfeelings बहुत ज़्यादा हैं, वो आपके साथ घर बनाना चाहते हैं, फ्यूचर को देख रहे हैं। अब feelings देख लेते हैं। तो पहला आ रहा है जजमेंट का कार्ड है। जजमेंट जो है रियलाइजेशन को दिखाता है। एक एपिफेनी हो जाती है कि मन को पता है कि भाई मैं इस इंसान से प्यार करता हूँ, हर हालत में करता हूँ, चाहे वो इंसान मुझे मिले या ना मिले, क्योंकि इंटेंस एनर्जी है, उसी तरीके से मैं बता रही हूँ, तो वही वाली एनर्जी है। और ये इंसान क्राउन चक्र आ रहा है, तो ऐसे नहीं है कि विजडम वाले पर्सन नहीं है या फिर इन्फैचुएशन को या लस्ट को जो है मान ले कि love है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो ये इंसान को पता है कि वो आपसे इस लेवल तक प्यार करते हैं। नेक्स्ट आ रहा है हर्मिट का कार्ड आया है, virgo एनर्जी है, अपने अंदर सिक्लूडेड है, इस समय अपनी भावनाओं को रिवील नहीं करा है, शायद इसलिए नहीं किया है क्योंकि वो जानते हैं कि एक सही तरीके से अप्रोच करना, एक फैमिली की लाइफ को, रिस्पॉन्सिबिलिटी को निभाना, उसके लिए बहुत कुछ करना पड़ता है, तो उसको जो है डेवलप करना चाहते हैं। लेकिन आपके दोस्त वो हमेशा रहना चाहते हैं, ऐसी एनर्जी आ रही है। और वैसे भी virgo एनर्जी आ रही है, virgo एनर्जी जो है वो इस तरीके की होती है कि ये जो है वो अपने जो लवर है या spouse है या जो भी लव वंस हो, चाहे वो माँ बाप ही क्यों ना हो, फ्रेंड सर्कल हो या फिर भाई बहन ही क्यों ना हो, उनकी तरफ बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टिव होते हैं, थोड़े से पॉजेसिव होते हैं और उनकी जगह उनके दिल में या दिमाग में कोई नहीं ले सकता, तो वो वाली एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है फूल का कार्ड है, aquarius एनर्जी है, रिस्क लेना चाहते हैं, अपनी लाइफ में आगे बढ़ना चाहते हैं। चेरियट के ठीक नीचे जो है फूल कार्ड आया है, तो अपनी लाइफ में आगे बढ़ना चाहते हैं, आपके साथ आगे बढ़ना चाहते हैं। नेक्स्ट आ रहा है जस्टिस आया है, जस्टिस Libra एनर्जी को दिखाता है, कम्युनिकेशन स्किल को दिखाता है, थ्रोट चक्र आया है, आपको वो आ, मतलब कन्फेस करेंगे अपनी feelings को और आपकी लाइफ में जो है एक अच्छे मुकाम को बनाना चाहते हैं, लेकिन जस्टिस भी करना चाहते हैं। जैसे मैंने कहा कि एक फैमिली को बनाने के लिए जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज चाहिए होती हैं, पैसा होना, सिक्योरिटी होना, जो है बेबी को अगर ग्रो करना है तो उस तरीके से, तो वो सब कुछ चीज़ें वो सोच रहे हैं। उनकी feelings में ये है कि मैं इस इंसान के साथ जो है जस्टिस कर पाऊँ, जो वो डिजर्व करता है उसको मैं दे पाऊँ या दे जो है आ, सब कुछ उसको प्रोवाइड कर पाऊँ, वो वाली एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है एट ऑफ कॉइन्स, तो जितना भी प्रोवाइड करने की इच्छा है उनके मन में आपके लिए, फाइनेंशियली, स्पिरिचुअली, फिजिकली, हर तरीके से, तो उसके लिए वो मेहनत करना चाहते हैं। एट ऑफ कॉइन्स जो है वो मेहनत को दिखाता है, हार्ड वर्किंग नेचर को दिखाता है, फोकस्ड अप्रोच को दिखाता है, डिटर्मिनेशन को दिखाता है। तो अपनी लाइफ में जो है बहुत ज़्यादा स्टेबल पर्सन है ये, अपने दिमाग में स्टेबल है, कोई भी हौच पौच वाली एनर्जी नहीं है, बहुत क्लियर कट एनर्जी है, इसमें कोई भी जो है कंफ्यूजन नहीं है। जैसे कि फर्स्ट पाइल में थोड़ी सी कंफ्यूजन थी, बट इसमें ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो चलिए देखते हैं उनकी तरफ से love कार्ड्स। तो पहला ये आया है और नेक्स्ट ये आया। यहाँ दोनों में ही देख लो, आपके सामने कपल है, दोनों ही एक दूसरे को जो है हक कर रहे हैं या प्रोवाइड कर रहे हैं, प्रोटेक्शन इस तरीके से है, और angels की तरीके से इस ब्लेसिंग को वो अपनी जिंदगी में एक्सेप्ट करना चाहते हैं। तो देखते हैं love कार्ड्स क्या कहते हैं, फिर love मैसेजेस भी देखेंगे।
पहला आ रहा है फ्रेंडशिप, मैंने पहले ही कहा था ये आपके फ्रेंड हो सकते हैं, म्यूचुअल फ्रेंड हो सकते हैं, बेस्ट फ्रेंड हो सकते हैं, किसी भी तरीके से होते हैं, लेकिन फ्रेंडशिप है यहाँ पे। Nurture the bonds of friendship within your relationship and your love life will dramatically improve. तो आपकी फ्रेंडशिप जो है वो नर्चर हो रही है, बढ़ रही है और उसको और ज़्यादा जो है love लाइफ में ट्रांसफॉर्म करने की ज़रूरत है। नेक्स्ट आ रहा है my beloved, though we may be physically apart, spiritually we are always united, for love transit space and time, nothing is missing. तो आपको वो अपने बिलवड कह रहे हैं। हो सकता है इस समय आप सिंगल हो या फिर जो ये आपके क्रश हैं या फ्रेंड है वो आपसे दूर हो, उन्होंने अभी तक आपको अपनी feelings ना भी जो है अप्रोच करी हो, ज़्यादातर केसेस में यही लग रहा है मुझे, लेकिन वो जो है आपके साथ सही समय पर आ जाएंगे, तो उनको ऐसा लगता है। चलिए देखते हैं love मैसेजेस उनकी तरफ से आपके लिए। पहला आ रहा है self care, increasing your own wellbeing through self care behaviour. Next आ रहा है एक्शन स्पीक लाउडली, तो वो जो है कोई ना कोई एक्शन करते होंगे आपकी तरफ कि आपको भी थोड़ा सा लगेगा कि ये इंसान जो है वो फ्रेंड से थोड़ा ज़्यादा ही मेरे करीब आना चाहता है। नेक्स्ट आ रहा है ट्रस्ट योर लव्ड वंस, अपने लव्ड वंस पे आप ट्रस्ट कर सकते हो। नेक्स्ट आ रहा है स्पीडेड अप। नेक्स्ट आ रहा है अफर्मिंग, तो जो आप लाइफ में चाहते हो, जिस चीज़ को चाहते हो, चाहे कोई भी चीज़ हो, चाहे ये इंसान हो चाहे कोई और हो, तो उसके लिए जो है अफर्मेशंस रखो। नेक्स्ट आ रहा है wealth is a real issue, तो देख लो आपके सामने आ रहा है कि वेल्थ को जो है वो प्रोवाइड करना चाहते हैं इस तरीके से कि आपको कभी कोई कमी ना हो। नेक्स्ट आ रहा है show simple acts of kindness, तो आपकी काइंडनेस को जो है इंजॉय करना चाहते हैं और आपकी तरफ भी काइंडनेस रखना चाहते हैं। नेक्स्ट आ रहा है इंजॉय romance. एक्सट्रीम पैशन, तो बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम पैशन है इस इंसान के मन में। If I get married I want to be very married to you, तो ये जो है आपके साथ जो है वो शादी करने का सोचते हैं, इस तरीके की चीज़ है। You make me want to take a leap of faith, तो लीप ऑफ फेथ लेना चाहते हैं, फूल का कार्ड भी आया था। नेक्स्ट आ रहा है I want all of you forever, you and me every day, तो वो जो है एवरी डे जो है आपके साथ इंजॉयमेंट करना चाहते हैं। नेक्स्ट आ रहा है हनीमून, तो वो आपके साथ हनीमून पे जाना चाहते हैं, ऐसी चीजें सोचते हैं। नेक्स्ट आ रहा है you are not the love of my life, you are the life of my love, तो उन्हें ऐसा लगता है कि आप जो है उनकी जिंदगी हो, ठीक है, ऐसी एनर्जी आ रही है। नेक्स्ट देख लेते हैं सेक्रीफाइस ऑल फॉर love, तो love के लिए जो है वो कुछ भी करने को तैयार हैं, तो ऐसी एनर्जी आ रही है। चलिए देखते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड को चार्म्स। यहाँ पर प्रिंसेस का क्राउन आया है, आपको जो है किंग या क्वीन की तरीके से ट्रीट करना चाहते हैं। देखो love आया है, तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा love है, जैसे मैंने कहा बहुत ही ज़्यादा love है, जिसकी, जिसको मैं भी एक्सप्लेन नहीं कर सकती इस डेप्थ को, ठीक है। और नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे प्लैनेट आया है, तो वो जो है जल्दी जल्दी आपकी लाइफ में इस तरीके से चाहते हैं कि चेंजेस आए, वेल्थ जो है अच्छी हो जाए और आपके साथ जो है एक फैमिली लाइफ को वो शुरुआत कर सके। तो चलिए देखते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ लव सॉन्ग्स कि वो आपको कौन सा गाना जो है वो डेडिकेट करना चाहते हैं। चलिए देखते हैं। पहला गाना आ रहा है जग घूमिया सुल्तान मूवी का। एक लड़की भीगी भागी सी चलती का नाम गाड़ी, ये जो पुराना वाला गाना था कि जो किशोर कुमार ने गाया था वो वाला गाना है, ठीक है। नेक्स्ट आ रहा है दिल दीवाना मैंने प्यार किया, बहुत प्यारे गाने आ रहे हैं। और आ रहा है नेक्स्ट मेरा एक सपना, खूबसूरत मूवी का है, तो देख लेना कौन से लिरिक्स आ रहे हैं। एक और गाना ले लेती हूँ मैं, you are reason Callum Scott का। सभी गाने बहुत ही ज्यादा सुप्रीम आए हैं, सुपर्ब आए हैं। चलिए देखते हैं लास्ट सेगमेंट। आपका कोई क्वेश्चन है इस reading से रिलेटेड या कोई रैंडम क्वेश्चन है जिसका आप आंसर जानना चाहते हो, आप अपना क्वेश्चन सोच लीजिए, मैं उसके लिए आंसर्स निकाल रही हूँ। तो पहला आंसर आ रहा है फुल मून या न्यू मून। रिकवरी, आपकी रिकवरी हो रही है, हेल्थ की रिकवरी हो सकती है, रिलेशनशिप की हो सकती है, किसी भी चीज़ की हो सकती है। नेक्स्ट आ रहा है बिग हैप्पी चेंजेस, तो चेंजेस आ रहे हैं, हैप्पी चेंजेस आ रहे हैं। और नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए answer it's up to you, तो ये जो है आपके ऊपर निर्भर करता है कि आपको क्या डिसीजन लेना है। तो पाइल नंबर टू ये थी आपकी reading, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.